Hello everyone, welcome to Parcham classes. So my name is Ashmeet Singh Kang और आप मेरे साथ कंप्लीट करने वाले हैं हमारा Geography का मॉड्यूल। आज सबसे पहला हमारा लेक्चर है Geography का, एक इंट्रोडक्शन लेक्चर रहने वाला है, बट कुछ मेजर पॉइंट्स जो है हम इस लेक्चर में ज़रूर डिस्कस करेंगे। कैसे आप Geography अपना एक फेवरेट सब्जेक्ट बना सकते हैं, क्यों स्टूडेंट्स को बहुत प्रॉब्लम आती है Geography में। आप देखिए, मेन प्रॉब्लम यही रहती है स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि हमारी जो अब जनरेशन हो चुकी है, तो जो अभी करंटली तैयारी कर रही है जनरेशन, तो वो हो चुकी है इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम मीन्स यहाँ तो रील अच्छी लगेगी तो बढ़िया देख लेंगे थर्टी सेकंड्स के लिए, नहीं अच्छा लगेगी तो स्वाइप अवे, नहीं देख लेंगे। बट ध्यान रखिएगा, जो भी सब्जेक्ट आपको अच्छा नहीं लग रहा तो उसके पीछे हो सकता है कि दो तीन रीजंस हों। अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूं तो मेजरली यहाँ पर आपको प्रॉब्लम कहाँ पे आती है, क्योंकि हमारी जो अप्रोच रहती है, जो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड अप्रोच रहती है, वो थोड़ी सी अब ट्रेडिशनल जा रही है। ऑल्दो आप जनरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा मॉडर्न है, लेकिन आपकी जो टेक्निक है पढ़ने की वो इवॉल्व नहीं हो रही। क्यों बातें मैं ऐसी कर रहा हूँ, क्यों हम Geography में कुछ नया लेकर चलेंगे जिससे आप Geography जब मॉड्यूल खत्म होंगे तो आप बोलेंगे कि सर इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन पूछ लीजिए, कैसे भी तरीके से पूछ लीजिए, क्योंकि अभी मैं आपको syllabus भी दिखाने वाला हूँ, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, जनरल ट्रेंड क्या रहा वो भी देखेंगे और फिर डिस्कस करेंगे कि कैसे क्वेश्चंस फर्दर भी बन सकते हैं। तो जो ट्रेडिशनल अप्रोच रहती है हमारी, तो ट्रेडिशनल अप्रोच यही चल रही है इंडियन एजुकेशन सिस्टम की, कि आप कोई भी एक सब्जेक्ट होगा, उस सब्जेक्ट से रिलेटेड आपको प्रोवाइड किया जाना चाहिए एक सोर्स। सोर्स, अब ये सोर्स हो सकता है आपके नोट्स हों, हो सकता है आपकी बुक्स हों, और आप बोलेंगे कि ये नोट्स हमें दे दीजिए, हम इन नोट्स को रीड करेंगे and we will try to remember all these notes. अगर आप भी अभी तक इसी कंसेप्ट में हैं तो याद रख लीजिएगा कि आपकी भी एक ट्रेडिशनल अप्रोच चल रही है कि मुझे नोट्स दे दीजिए, नोट्स दे दीजिए, मैसेजेस आपके भी होंगे, आपने भी कमेंट किए होंगे, नोट्स दे दीजिए, नोट्स दे दीजिए, कंसेप्ट नहीं समझना, बुक्स बता दो, एक बुक बता दो, ये बुक मैं अपने आप जैसे मर्जी तरीके से करूंगा, लेकिन उससे ही क्वेश्चन आने चाहिए। फिर बाद में हम देखते हैं कि लेकिन इसमें से क्वेश्चन भी नहीं आए, फिर हम कुछ अदर बुक सोर्सेज के ऊपर चले जाते हैं और कहते हैं कि देखो इस बुक में से सारे क्वेश्चन आए हैं, बट फिर जाकर चेक करते हैं तो उसमें तो हजारों फैक्ट दिए होते हैं और वो सारे के सारे फैक्ट्स आप याद भी नहीं कर सकते। तो जनरली वन लाइनर फैक्ट्स दिए जाते हैं, वो आपको हजारों में दे देंगे, कितने याद कर लेंगे, एक लिमिट होती है। तो सबसे पहली चीज, आपने कोई भी एग्जाम की तैयारी करनी है, UPSC की तैयारी करनी है, स्टेट पीसीएस की तैयारी करनी है, सीडीएस की तैयारी करनी है या किसी भी एग्जाम की तैयारी करनी है, सबसे पहली चीज याद रखिए, आप इस अप्रोच से बाहर आ जाइए कि मुझे सोर्स बता दीजिए, मैं रीड करूंगा, रिमेंबर करूंगा। जी नहीं, ये ट्रेडिशनल अप्रोच है, अब काम नहीं आएगी।
अब मैं ये क्यों कह रहा हूं ऐसे, क्योंकि अगर आप ध्यान से सभी एग्जाम्स को देखेंगे ना तो इनका syllabus कॉमन ही है। कॉमन syllabus में जो टर्म्स हैं वो जनरल टर्म्स ही हैं आपके पास, जनरल syllabus ही है, कुछ नया नहीं है। UPSC ने कुछ अलग नहीं दे दिया, स्टेट पीसीएस ने कुछ अलग नहीं दे दिया, सीडीएस में कुछ अलग नहीं लिखा हुआ। कुछ टेक्निकल्स होंगे कि इसमें साइंस ज़्यादा आ जाएगी और कुछ नहीं है। अगर आप पॉलिटी देखेंगे, Geography देखेंगे, हिस्ट्री देखेंगे, सब में सेम ही मिलेगी आपको। तो क्वेश्चंस के हिसाब से देखिए, एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए। इतने सालों से एग्जाम लिए जा रहे हैं, हर साल एग्जाम लिए जा रहे हैं, सेम टॉपिक रहने वाला, सेम syllabus रहने वाला है। क्या आप क्वेश्चन रिपीट करेंगे? क्वेश्चन तो रिपीट कर सकते हैं, टॉपिक्स तो रिपीट होंगे, बस आप जो है उसकी एप्लीकेशन, इस कंसेप्ट को समझेंगे और इसे दो तीन कंसेप्ट के साथ फर्दर उसे क्या करेंगे, कनेक्ट करेंगे, लिंक करेंगे, तभी नए नए क्वेश्चंस बना पाएंगे। यही अप्रोच लेकर चलनी है हमने। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ट्रेडिशनल अप्रोच से बाहर आ जाइए। अब Geography हम स्टार्ट करने वाले हैं, Geography में ट्रेडिशनल अप्रोच से बिल्कुल मैं बाहर निकलवा दूंगा आपको। मैं ही आपसे क्वेश्चन पूछूंगा और आपको ही आंसर करने पड़ेंगे। और जब तक हमारा मॉड्यूल खत्म होगा ऑलमोस्ट थाउजेंड से ज्यादा आंसर आप खुद कर चुके होंगे क्लास में ही। तो अभी आपने करना क्या है, तो आपने ये करना है कि आपने अपने जो है कंसेप्ट जो है वो डेवलप करने हैं और कुछ नहीं करना। एक बार कंसेप्ट डेवलप कर लीजिए, कंसेप्ट डेवलप कर लेंगे तो फायदा होगा क्या? तो कंसेप्ट जब आप डेवलप कर लेंगे तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट फायदा ये होगा कि आप उस कंसेप्ट को अंडरस्टैंड कर लेंगे। एक बार उस कंसेप्ट को अंडरस्टैंड कर लीजिए, then second task होगा हमारा उस कंसेप्ट को एनालाइज करना। एनालाइज करने के बाद उस ही कंसेप्ट को हम इवेल्युएट भी करेंगे। That's it. ये तीन स्टेप्स करेंगे और इसके अलावा कुछ नहीं करने वाले। अंडरस्टैंड का मतलब, अंडरस्टैंड में हम समझेंगे कि इस कंसेप्ट में था क्या, what was the concept. Origin अगर देखेंगे, आज अर्थ का ओरिजिन देखेंगे तो क्या था। Then analyse करेंगे how, Y, क्या रीजंस रहे हैं, कॉजेज बताइए ना। चलो बता दिया आपने ये कंसेप्ट, रीजंस तो बताओ। जब तक आप रीजंस नहीं बताएंगे मैं कंसेप्ट कैसे डेवलप करूंगा। Then third number के ऊपर इसे एनालाइज कीजिए, इवेल्युएट कीजिए। इवेल्युएट कीजिए मतलब अब यहाँ पर आपकी पर्सनल व्यूज आ जाएंगे कि ये जो पीछे कोई भी इंसिडेंट हुआ, कोई भी यहाँ पर चीज हुई, क्या वो गुड है बैड है। अब ये जनरली आपका टॉपिक जो रहता है इवेल्युएशन वाला, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जो भी एग्जाम आप में मेंस लिखेंगे, UPSC मेंस लिखेंगे, स्टेट पीसीएस मेंस लिखेंगे, तो इवेल्युएशन डायरेक्टली क्वेश्चन में आप देखेंगे मेंस में लिखाते हैं इवेल्युएट, इवेल्युएट, इवेल्युएट। बताइए सही है या गलत है। जो भी इंसिडेंट होगा, जो भी टॉपिक्स होंगे, वो पॉलिटी से रिलेटेड हो सकते हैं, हिस्ट्री से रिलेटेड हो सकते हैं, Geography से रिलेटेड हो सकते हैं, किसी भी तरीके से रिलेटेड हो सकते हैं, रिलेटेड टू इकोनॉमिक्स होंगे।
तो आपने क्या स्टार्ट करना है, अंडरस्टैंड करना है, एनालाइज करना है, उसे इवेल्युएट कीजिए, दैट्स इट। ये होगी हमारी एक न्यू अप्रोच। न्यू अप्रोच में कुछ नया और भी लेकर आएंगे हम, यस नया लेकर चलेंगे। सबसे पहले तो ये सोर्सेज वाले चक्कर से निकलते हैं ना कि सोर्सेज बता दीजिए, सोर्सेज बता दीजिए, कोई आकर बोल देगा कि इसमें से ज्यादा क्वेश्चंस आए तो हम ये सोर्स पढ़ेंगे, इसमें से ज्यादा क्वेश्चन हम ये सोर्स पढ़ेंगे। क्या सारी जिंदगी सोर्सेज के पीछे निकाल देंगे? नो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, what to read and second how much to read. बस इसका ध्यान रख लो आप, कौन सा टॉपिक कहां से पढ़ेंगे, what to read. आज मैं टॉपिक करवाऊंगा, मैं बुक्स के नाम बता दूंगा आपको कि एनसीईआरटीज आपने ये वाली करनी है, आपने Geography से रिलेटेड जी सीलोंग करनी है, ये करना है, क्या सारी बुक्स पढ़नी है? जी नहीं पढ़नी। कुछ टॉपिक्स जो है कुछ बुक्स में बहुत अच्छे से दिए गए हैं, that's more than enough. So how much limit तो लगाओगे कहीं पर, वो लिमिट भी लगाएंगे कि बस इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, ये एक लिमिट है मेरी, इससे ज़्यादा हम इस टॉपिक को फर्दर जो है एक्सप्लोर नहीं करेंगे, ये लिमिट लग गई। इससे बाहर अगर क्वेश्चन आ रहे हैं तो अगर मेरे लिए बाहर से क्वेश्चन आ रहे हैं तो सभी के लिए बाहर से क्वेश्चन आ रहे होंगे। बट मुझे ये पता है कि मैंने जहाँ से रीड किए हैं वो टॉपिक जो है कंप्लीट थे वहां पर, that's more than enough. Clear हुआ? अब स्टार्ट करते हैं हमारा आज कंसेप्ट, और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Geography. तो Geography में हमारी एक अप्रोच रहने वाली है, न्यू अप्रोच रहेगी, ट्रेडिशनल में बिल्कुल मत जाइएगा। वो जितने भी डाउट्स होंगे आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए मैं बैठा हूँ, मैसेजेस डाल दीजिए, मैसेजेस के आपके रिप्लाई मिलेंगे। कोई सिली डाउट भी आपको, आपको लग रहा है कि सर ये बहुत सिली डाउट है, नहीं पूछना चाहिए मुझे क्लास में, पूछ लो। डाउट लेकर आगे नहीं चलना हमने। कोई बड़ा से बड़ा डाउट है, छोटे से छोटा डाउट है, आप क्लियर करेंगे इसे, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, तभी आपका जो ब्रेन है वो कंसेप्ट डेवलप कर पाएगा। जब आप कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो आप उसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देन क्यों मैं ये बोल रहा हूँ, हो जाएगी Geography. अभी तक मैंने Geography का syllabus भी आपके साथ डिस्कस नहीं किया, कितने क्वेश्चंस आते हैं, ट्रेंड एनालिसिस कुछ नहीं किया। आपसे पहले वाले बैच में भी Geography समझ आ चुकी थी, उनसे पहले वालों को भी आ गई थी, उनसे पहले वालों को भी आ जाएगी। तो मुझे इसकी तो टेंशन ही नहीं है कि Geography हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, Geography हो जाएगी। आपने अपने आप में विश्वास जरूर रखना है, मोटिवेटेड रहिए, अपने आप में विश्वास रखिए। कोई भी टॉपिक, कोई भी सब्जेक्ट आपको इसीलिए अच्छा नहीं लग रहा होता क्योंकि वो आपको हो सकता है अच्छी तरह से इंट्रोड्यूस ना किया गया हो। अब इंट्रोड्यूस नहीं किया गया अच्छे तरीके से तो आपको अच्छा नहीं लग रहा, बट अगर एक प्रॉपर वे में उसे स्लोली स्लोली इंट्रोड्यूस किया जाए, आपसे उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाए, तो आपका इंटरेस्ट बनेगा, कंसेप्ट्स बनेंगे। हो सकता है कि आपको Geography कुछ टाइम के बाद ये लग रहा हो कि यहाँ पे तो बहुत फैक्ट्स हैं, बहुत फैक्ट्स हैं। नहीं, Geography एक ऐसा सब्जेक्ट है, अगर आप एक भी क्लास मिस करेंगे तो एक कंसेप्ट जो है वो सेकंड कंसेप्ट के साथ इंटरलिंक्ड है, फिर थर्ड कंसेप्ट के साथ इंटरलिंक है, तो बीच में आप कहीं पर छोड़ देंगे तो प्रॉब्लम आ जाएगी।
जैसे हम हिस्ट्री में करते हैं, हिस्ट्री में छोटी छोटी स्टोरीज होती हैं, तो स्टोरीज है कि एक स्टोरी हमने लीव कर दी तो कोई बात नहीं, सेकंड स्टोरी से कंटिन्यू कर लेंगे और फिर आगे जो है लिंक बनते जाएंगे। Geography में ऐसा नहीं होगा, तो ध्यान रखिएगा, एक तो कॉन्टिन्यूटी चाहिए हमें, then link बनाते चलिए, कंसेप्ट डेवलप कीजिए। कंसेप्ट डेवलप करने का काम मेरा, कंसेप्ट में कोई आपको डाउट है, डाउट क्लियर करने का काम भी मेरा। अब आ जाते हैं जरा Geography के ऊपर। Geography स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने से पहले पहले इसका syllabus देख लेते हैं। कोई भी सब्जेक्ट आपने शुरू करना, कोई भी मॉड्यूल शुरू करना है, उससे पहले हम क्या करेंगे, उससे रिलेटेड syllabus देखेंगे, कैसे उससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जनरल ट्रेंड देखेंगे, that's more than enough. पहले हमें पता तो हो कि एक्चुअल में लिखा क्या हुआ है syllabus में। मेजॉरिटी स्टूडेंट्स तैयारी स्टार्ट कर देते हैं और कभी आज तक syllabus ही नहीं देखा होता। तो Geography का स्टेटस syllabus for UPSC prelims का, तो देखिए प्रीलिम्स में हमारे पास syllabus में लिखा क्या हुआ है, तो देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग लाइन, और लाइन है क्या, तो वो लाइन है हमारे पास Indian and world geography. Indian geography, world geography, उनके physical, social, economic geography of India and world. कहना क्या चाहते हैं, कहना चाहते हैं सब पढ़ के आओ। फिर बोलोगे सर फिर इन्होंने ऐसा क्यों लिख दिया यहाँ पे। देखिए जो प्रीलिम्स की आपकी Geography है उसमें सब कुछ ही इन्होंने डाल रखा है, बट जो मेंस की हमारी Geography है ना उसमें उन्होंने क्लियर कट बता दिया, इससे बाहर नहीं जाते मेंस में। आपका जीएस वन का एग्जाम आएगा जिसमें Geography से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, और मेजॉरिटी जो है हम जब प्रीलिम्स में कंसेप्ट डेवलप करेंगे, कंसेप्ट बनाएंगे, लिखेंगे, तभी आप ये सारे के सारे physical geography, world geography, earthquake, tsunami, volcanic activity, cyclones सब कर चुके होंगे। तो कुछ ऐसा नहीं है कि इससे अलग हम कर रहे होंगे, अलग करेंगे यस, यहाँ पर हम जो है कुछ करंट रिलेटेड जो है इंफॉर्मेशन वो ऐड कर लेंगे, वो हो जाएगा हमारा मेंस का डन। तो Geography में करना क्या है, आपने कंसेप्ट डेवलप करते चलना है, लिंक बनाते चलना है, बस अपने आप में विश्वास रखिए। मैं क्यों कह रहा हूँ, because human beings, human beings को बनाने में ऑलमोस्ट 13.7 बिलियन ईयर्स लग गए, and you are the super computers. Super computer तो कुछ भी नहीं है आपके सामने। सुपर कंप्यूटर होते क्या वैसे, जिसमें सबसे फास्टेस्ट जो है डेटा प्रोसेस किया जा सकता है। सुपर कंप्यूटर बनाने वाले हम हैं, तो हमसे ज़्यादा कौन कर पाएगा। तो अपने आप पे भरोसा रखिए, बहुत ईजी रहने वाला है Geography का हमारा कंसेप्ट। मॉड्यूल्स इजीली इजीली एक दूसरे के साथ लिंक करते चलेंगे और जितने भी क्वेश्चंस हैं उन्हें डिस्कस करते चलेंगे। अब आ जाइए ज़रा ट्रेंड के ऊपर, तो क्वेश्चंस का ट्रेंड रहता गया। तो ये मैंने जो ट्रेंड आप देख रहे हैं बाहर, तो ये UPSC प्रीलिम्स का है।
तो आप देखेंगे कि लास्ट ईयर 2023 में 16 क्वेश्चन पूछे गए थे। इस साल 2024 में Geography से 20 क्वेश्चंस पूछे गए थे, उससे पहले थोड़ा सा कम था 9 9। तो 16 से 20 अच्छी ग्रोथ है, Geography से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, इजीली आपसे पूछे जाएंगे, इजीली आप अटेम्प्ट भी कर सकते हैं। कुछ रॉकेट साइंस नहीं चाहिए आपको, बस आपने अपने आप को कंसंट्रेट करना है क्लास में। कंसंट्रेट का मतलब क्या हुआ? ये नहीं है कि क्लास में बैठे हैं और माइंड जो है वो कहीं पर जा रहा है कि शाम को खेलने भी तो जाना है, किसी को मिलना भी तो है, किसी का मैसेज भी तो आना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। कंसंट्रेशन का मतलब क्लास में ही कंसंट्रेट कीजिएगा और कहीं नहीं करना आपने जी। तो प्रॉपर कंसंट्रेशन के साथ बैठिए, कंसेप्ट डेवलप कीजिए और Geography जो है स्टार्ट करेंगे। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो आज मैं आपके साथ एक बड़ा टॉपिक जो है, बड़ा टॉपिक नहीं है, छोटा सा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बट वो टॉपिक है हमारा that is solar system. तो ये डिस्कस करूंगा, लेकिन कौन-कौन से हम बीच में टॉपिक्स और कवर करने वाले हैं पूरे Geography के मॉड्यूल में, तो वहाँ पे हमारे पास जैसे कि हमारे पास है जियोमॉर्फोलॉजी सब्जेक्ट है हमारे पास अलग से, आप कह सकते हैं कि एक ब्रांच होगी Geography की जियोमॉर्फोलॉजी, जिसमें हम माउंटेन्स के बारे में, रिवर्स के बारे में, एस्चुरीज के बारे में, आइलैंड्स के बारे में, लेक्स, प्लेट्यूज, ये सब डिस्कस करेंगे। क्यों? क्योंकि डायरेक्टली एक तो syllabus में लिखा हुआ है, then यहाँ से क्वेश्चंस भी आते हैं आपके, कौन सी रिवर्स हैं उनकी ट्रिब्यूटरीज, माउंटेन्स कौन से कौन से आपको कंट्रीज में मिलेंगे, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। अब इंटरेस्टिंग चीज़ है, Geography की वजह से ही जो ह्यूमन बींग्स है ना, उनका नेचर बनता है। जिस रीजन में जो लोग रह रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट रीजन में अलग अलग तरीके के लोग रहेंगे, तो उनका नेचर भी अकॉर्डिंग टू their Geography ही है, उनका सोसाइटी, उनका लाइफस्टाइल सब अकॉर्डिंग टू their Geography ही है। एक प्लेन एरिया में और एक हिली एरिया में जो लोग रह रहे हैं उनके बीच में लाइफस्टाइल का डिफरेंस इसी वजह से क्योंकि उनकी Geography अलग है। Then next oceanography, तो एक बार आपको पहाड़ों के ऊपर, रिवर्स के ऊपर घुमाने के बाद फिर देख के आएंगे कि ओशियंस में एक्चुअल में क्या है। ओशियंस में अलग अलग तरीके के लैंड फॉर्म्स पढ़ेंगे, पहले हम लैंड के ऊपर पढ़ेंगे लैंड फॉर्म्स अलग अलग तरीके के, then चलेंगे ओशियंस में। ओशियंस में कौन कौन से हमारे पास लैंड फॉर्म्स हैं उन्हें समझेंगे और फिर चलेंगे हमारे क्लाइमेट की तरफ। क्लाइमेट इंपॉर्टेंट है, yes, rainfalls, type of rainfalls, ये सब एटमॉस्फेयर, सब कुछ हम इसी में ही कवर करने वाले हैं क्लाइमेटोलॉजी में। Then Indian physical environment, अब ये तो जब हम डेवलप कर रहे होंगे ना, तो इंटरेस्टिंग बताता हूँ एक बात। तो जब हम इंडियन physical geography कर रहे होंगे तो आपको समझ आएगा कि हाँ, अब चीज़ें ना हमारी हिस्ट्री के साथ कनेक्ट हो रही हैं।
अब चीज़ें जो हमारी इकोनॉमी के साथ कनेक्ट हो रही हैं, क्योंकि सर ने Geography में बताया था दैट इस रीजन में प्लेट्यूज हैं, इस रीजन में ये वाले जो है लैंडफॉर्म्स मिलेंगे, इस रीजन में वेटलैंड्स हैं, इस रीजन में आपको पास अलग-अलग तरीके के और लैंडफॉर्म्स लाइक हिल्स मिल जाएंगे। रिवर्स कहाँ पर हैं, रिवर्स अपने साथ कौन सी सॉइल लेकर चलेंगी, ब्लैक सॉइल कहाँ पर मिलेगी, तो उसी से रिलेटेड मिनरल्स कहाँ पर मिलेंगे। तो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जो है हमारे पास इधर ही मिल के आएंगे, तभी हम जो है हमारा इंडस्ट्रीज, माइनिंग सेक्टर वो इजीली लोकेट कर पाएंगे कि कौन सी माइंस कहाँ पर हो सकती हैं। डन। और फिर फाइनली चलेंगे human geography की तरफ। ये हमारा मॉड्यूल का सबसे एंड वाला पार्ट रहने वाला है human geography, जिसमें इंडिया में और वर्ल्ड में कौन सी ट्राइब कहाँ पर है, then कोई इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज है वो कहाँ पर है, वो सब कुछ डिस्कस करेंगे human geography में। एंड में रहने वाला है, इंपॉर्टेंट, यस इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। बट ये सब कुछ शुरू करने से पहले पहले मुझे ये तो पता हो कि मेरा ओरिजिन कहाँ से हुआ। ओरिजिन देखिए, मैंने आपके सामने दो इमेजेस में लेके आया हूँ, सोलर सिस्टम, गैलेक्सी, यूनिवर्स, ये सबने नाम सुन रखे हैं। मैं कहाँ पर हूँ, ओरिजिन कहाँ से हुआ? हम अर्थ के ऊपर बैठे हैं, अर्थ का ओरिजिन कहाँ से हुआ, यहाँ से शुरू करते हैं एक इंटरेस्टिंग स्टाइल से, क्योंकि मैंने अभी एक वर्ड बोला था आपको दैट 13.7 बिलियन ईयर्स एगो कुछ हुआ था। 13.7 बिलियन एगो ऐसा क्या हो गया? तो स्टार्ट करते हैं, समझेंगे एक एक करके, मैं सारी चीजें आपको अभी बताऊंगा। देखो, सो सबसे पहले मेरे माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए जहां पर मैं रह रहा हूं, अर्थ, अर्थ है कहां पर? तो इजी क्वेश्चन, अर्थ कहां पर है? सो आप बोलोगे कि सर अर्थ जो है, earth is a part of solar system, यही आंसर करना था आपने, earth is a part of solar system. तो सोलर सिस्टम में सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? सोलर सिस्टम में सेंटर में है कुछ? सोलर सिस्टम में सेंटर में सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे पास सन। तो सन क्या है? Sun is a star. क्या हमारे सोलर सिस्टम में सिर्फ एक ही स्टार है? नहीं, हमारे सोलर सिस्टम में बिलियंस ऑफ स्टार्स हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट स्टार लेकिन सन ही है। तो ये जो जितने भी स्टार्स हैं प्लस सन, ये मिलकर क्या बनाते हैं? तो ये सन और स्टार्स सब मिलकर बनाएंगे एक गैलेक्सी। और जो हमारी गैलेक्सी है उसका नेम है मिल्की वे।
क्या सिर्फ एक ही गैलेक्सी है? जी नहीं, हजारों गैलेक्सी हैं, बहुत ज़्यादा गैलेक्सीज हैं, ठीक है। तो एक गैलेक्सी नहीं है, बहुत गैलेक्सीज हैं और ये सभी गैलेक्सीज मिलके बनाती हैं एक यूनिवर्स। इतना क्लियर हुआ? अर्थ सोलर सिस्टम का part, important star sun, sun जैसे और भी स्टार्स हैं, ये मिलके बनाएंगे गैलेक्सी, गैलेक्सीज बहुत गैलेक्सीज हैं और उनमें से मिलके बनाएंगे यूनिवर्स। <clears throat> अब चलते हैं आगे। तो मतलब मैं ये कह सकता हूं कि एक यूनिवर्स में, यूनिवर्स में एनर्जी है, यस। एक यूनिवर्स में मास है, यस। यूनिवर्स में स्पेस है, यस। यूनिवर्स में टाइम है। ये चारों चीजें कब आई, कैसे आई, ये समझेंगे। हम बोलते रहते हैं टाइम टाइम टाइम, सर बताइए किस टाइम पे क्लास होगी, टाइम कितना लगेगा कितना नहीं लगेगा, स्पेस मास एनर्जी आया कहाँ से, आया कहाँ से, यही तो नहीं याद रहता। कब कुछ हुआ था, उससे पहले क्या था क्या नहीं था, कौन बताएगा। तो मतलब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हमारा that is origin of universe. पहले यूनिवर्स समझ लेते हैं। यूनिवर्स बना होगा तो उसमें गैलेक्सीज बनी होंगी, गैलेक्सीज बनी होंगी तो उसमें स्टार्स बने होंगे, स्टार्स बने होंगे तो सन बना होगा, सन बना होगा, सोलर सिस्टम बना होगा, अर्थ भी तो बना होगा। समझ आया? आइए फिर अब तो शुरू करते हैं यूनिवर्स का ओरिजिन। अब देखना मैं एक एक करके टाइम, स्पेस, एनर्जी, मास सब लेके आऊंगा इसमें। तो हमारे पास अलग अलग थ्योरीज हैं, ठीक है। जो सबसे प्रोफाउंड थ्योरी है, जो सबसे ज़्यादा मानी जाती है, that theory is the big bang theory. एक बिग बैंग थ्योरी है। क्यों है बिग बैंग थ्योरी, क्या कहना चाहती है बिग बैंग थ्योरी, समझेंगे इसे आगे। आज मैं आपको बुक भी बताऊंगा कि ये बुक है, रेफर की जाएगी, वो पढ़ के आइएगा, उसका चैप्टर नेम भी बताऊंगा कि ये चैप्टर यहाँ तक पढ़ के आना आपने, ठीक है। तो सारे के सारे कंसेप्ट वहीं से क्लियर हो जाएंगे। फिर आप ये नहीं पूछोगे sir source source source, notes notes notes, कुछ नहीं। जहाँ से सबसे बेस्ट दिया होगा वहीं आपको बताएंगे कि क्लास में डिस्कस किया, पढ़ के आओ वहाँ से। और फिर वहीं से क्वेश्चन भी मैं अगले दिन लेके आऊँगा आपके लिए कि पढ़ लिया था, अब आ जाओ ज़रा क्वेश्चंस पे। और क्या चाहिए, कंसेप्ट समझा, डेवलप किया, क्वेश्चंस किया, आगे बढ़ते हैं। तो शुरू करते हैं बिग बैंग थ्योरी से। फोटो देखिए ज़रा, बिग बैंग थ्योरी।
क्या चल रहा है बिग बैंग थ्योरी में? तो आप देखोगे ध्यान से तो बोलोगे कि सर यहाँ पे कुछ किसी तरह का एक्सप्लोजन लग रहा है। तो यह है कि एक्सप्लोजन। देखिए, according to big bang theory एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था almost 13.7 billion year ago. 13.7 billion year ago एक एक्सप्लोजन हुआ, और उस एक्सप्लोजन से, जब वो एक्सप्लोजन हुआ तभी से स्पेस जो है वो एक्सपेंड करने लग गई। जिस टाइम एक्सप्लोजन हुआ, जब स्पेस एक्सपेंड करने लगी, उसी टाइम से, उसी वक्त से टाइम स्टार्ट हो चुका है। मतलब वो जब वो एक्सप्लोड हुआ, अब आप बोलोगे कि सर एक्सप्लोड हुआ क्या, पहले ये तो बता दो। तो एक एटम था, एक एटम था जिसमें इनफाइनाइट एनर्जी थी, हमने कैलकुलेट ही नहीं कर सकते कितनी एनर्जी थी, जिसमें इनफाइनाइट मास था, जिसमें इनफाइनाइट स्पेस थी और टाइम था। जब ये एक एटम एक्सप्लोड किया तो एक्सप्लोड करने के बाद इसने क्या किया, एक्सपेंड करना शुरू किया। स्पेस जो है दैट स्टार्टेड टू एक्सपेंड। अब आप सोचना शुरू कीजिए, मैं लिखना शुरू करूंगा और आप जो हैं वो सोचना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं बिग बैंग थ्योरी। और बिग बैंग थ्योरी जो है that was started in almost 13.7 billion year ago हुआ। जब ये एक्सप्लोजन हुई, इसी के साथ ही टाइम स्टार्ट हो गया। हमें पता चल गया कि चलो एक्सप्लोजन हुई। एक्सप्लोजन के साथ क्या हुआ, जो अंदर मास था, मैटर था, वो एक्सपेंड करना शुरू किया। जब वो एक्सपेंड होगा that means space started to expand. अब जब ये एक एटम सिंगल, जिसे हम एटम के बोल रहा हूँ, एक्चुअल में इसे बोलते क्या है, तो इसे बोलते हैं सिंगुलैरिटी। सिंगुलैरिटी, वो जो मैंने एक एटम बताया था आपको जिसने एक्सप्लोड किया, दैट वाज सिंगुलैरिटी। और जब उसने एक्सप्लोजन हुई उसमें, तो उससे टाइम स्टार्ट हुआ और within the minutes, within the minutes मतलब विद इन द मिनट्स की अगर बात करूँ तो 3 मिनट के बीच बीच में हमारे पास मास जो है वो है, या फिर आप कह सकते हैं हमारे पास मैटर जो है वो एग्जिस्ट करना शुरू कर दे। मैटर है, मैटर के ना आपने बचपन में पढ़े होंगे 3 stages of matter, solid, liquid, gas, लेकिन फोर्थ भी है, और फोर्थ कौन सा है, दैट इज प्लाज्मा। तो जब ये एक्सप्लोजन हुई बिग बैंग की, तो इसमें से जो मास निकला तो वो था क्या, तो सारा का सारा मास जो इसमें था दैट वाज हाइड्रोजन।
हाइड्रोजन था सिर्फ। पीरियोडिक टेबल में सबसे पहले आता है जो हाइड्रोजन, पूरा का पूरा मास हाइड्रोजन ही था। और ये हाइड्रोजन था भी किस स्टेट में? क्योंकि अभी एक्सप्लोजन हुआ है तो बहुत हॉट था ये हाइड्रोजन, तो याद कैसे रखेंगे? So hydrogen was in plasma form, तो ये हाइड्रोजन था प्लाज्मा फॉर्म में। क्लियर हुआ? बिग बैंग, बिग बैंग से पहले क्या था? सिंगुलैरिटी था, इसमें एक्सप्लोजन हो गया, एक्सप्लोजन के साथ ही टाइम स्टार्ट हो गया, टाइम के साथ ही स्पेस जो है वो एक्सपेंड करने लग गया, और एक्सपेंशन के साथ ही हमारे पास विद इन थ्री मिनट्स जो है मास देखने को मिला, मैटर देखने को मिला, matter in the form of plasma देखने को मिला, और वो था क्या मैटर? सारा का सारा हाइड्रोजन ही था। अब चलते हैं जरा आगे। <clears throat> अब ये जो मैटर है क्या हर टाइम के लिए, मतलब अभी तक कूल डाउन नहीं करेगा? नहीं, ऐसा तो नहीं होगा। टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज भी करेगा। तो आफ्टर बिग बैंग एक्सप्लोजन ये जितना भी मैटर है जो प्लाज्मा में था, it started to cool down. That means ये जो हाइड्रोजन है जो प्लाज्मा फॉर्म में है, अब ये कन्वर्ट होगा into gaseous state, gas form में आ गया, जो आप याद रखते हैं सॉलिड लिक्विड गैस। तो हाइड्रोजन गैस बनना शुरू हुआ, स्टार्टिंग में प्लाज्मा था। तो आपके माइंड में आएगा कि सर आज तक कहीं पे है हाइड्रोजन प्लाज्मा फॉर्म में? यस है, आज भी आपको प्लाज्मा फॉर्म में हाइड्रोजन हीलियम मिल जाएंगे। कहाँ पे मिलते हैं? तो सन की बात कर लीजिए, जो सन में आपको ब्राइट से दिखता है, तो सन के अंदर जो रिएक्शन चल रही हैं हाइड्रोजन और हीलियम ही तो हैं, वो प्लाज्मा फॉर्म में है। प्लाज्मा है कि एक्चुअल में सॉलिड और लिक्विड के बीच वाली स्टेट है वो plasma, that is the fourth state of matter. ठीक है, क्लियर हो गया। अभी तक अर्थ नहीं बना, ध्यान रखना, अर्थ मैंने नहीं बनाया, अभी सन भी नहीं बना, अभी सिर्फ बन क्या रहा है। तो अभी हमारे पास बिग बैंग एक्सप्लोजन हुआ, और एक्सप्लोजन से सपोज करते हैं कि ये एक्सप्लोजन थी, ऐसे करते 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 जो है वो हाइड्रोजन जो है वो निकला, और हाइड्रोजन भी किस शेप में? हाइड्रोजन प्लाज्मा की फॉर्म में था, और ये जो है चारों तरफ जो है हाइड्रोजन इन प्लाज्मा फॉर्म जो है वो जा रहा है, एक्सप्लोर किया एवरी डायरेक्शन। यहीं से ही जो है फिर शुरू क्या होगा, अब हाइड्रोजन प्लाज्मा से गैस फॉर्म में जा रहा है, तो यहाँ पर भी हाइड्रोजन गैस है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, यहाँ पर भी हाइड्रोजन है, और इन सभी हाइड्रोजन के ना लम्प्स बनने शुरू हो गए। लम्प्स मतलब गुच्छे से बन गए। और ये अब स्टार्ट क्या होगा, यहाँ पर हमारी गैलेक्सीज बनेगी। क्यों? क्योंकि ये जो है ये बने ग्रुप ऑफ गैसेस बनना शुरू हुए, गैसेस हैं ये। और ये भी नहीं है कि यहाँ पे इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगी, एक छोटी सी बॉल होती है ना, बॉल को तोड़ दो, उसके अलग अलग हिस्से हो जाएंगे, कहीं पे बड़ा हिस्सा टूट जाएगा, कहीं पे छोटा चला जाएगा, ऐसे इनकी डेंसिटी जो है वो अलग अलग थी।
डेंसिटी अलग अलग थी। तो ये जो मैंने छोटे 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 ग्रुप्स बनाए हैं ना, यहाँ से एग्जिस्टेंस में आया, यहाँ से एग्जिस्टेंस में आएंगी हमारी गैलेक्सी। गैलेक्सी बनी यहाँ पे। हाइड्रोजन के जो लम्प्स हैं, गैसेस के जो लम्प्स हैं, तो उनसे बना क्या, गैलेक्सीज बनी। अभी सोलर सिस्टम नहीं बना, अभी अर्थ भी नहीं बना, अभी बिग बैंग से सिर्फ और सिर्फ गैलेक्सीज बनी। और गैलेक्सीज एक दूसरे के अलग अलग डेंसिटी की हैं, कोई गैलेक्सी बड़ी है, कोई गैलेक्सी छोटी है। डन, आगे चलते हैं। गैलेक्सीज बनने के बाद ये जो गैसेस हैं, ये गैसेस क्या करेंगी, अब फॉर्म करेंगी, एक छोटी सी शेप में आएंगी, ठीक है। तो गैसेस जो है कंसोलिडेट करना शुरू करेंगी, कंसोलिडेट शुरू करेंगी और ये गैसेस बनाना शुरू करेंगी स्टार। गैलेक्सीज बनाना शुरू करेंगी स्टार। अब मैं क्यों बोल रहा हूँ ऐसे, क्योंकि देखिए हर एक स्टार की जो है वो एक लाइफ होती है, ठीक है। हर एक स्टार की लाइफ होती है, गैसेस हैं, गैसेस आप में इंटरेक्ट करेंगे, आगे मैं बताऊंगा कि कैसे इंटरेक्ट करेंगी, फ्यूजन होगी, फ्यूजन होगी, सब बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए। अभी सिर्फ इजी भाषा में समझो, फर्स्ट क्लास है, क्यों हैवी करना हमने, बिल्कुल इजी भाषा में समझो। तो अभी स्टार बने, अब ये स्टार जो है हर स्टार की एक लाइफ होगी, और लाइफ खत्म होने के बाद, जैसे हम कहते हैं कि एक स्टार की ना डेथ हो गई है, अब स्टार की डेथ जो है बहुत बड़ा इंसिडेंट है। यस, अगर कोई भी स्टार जिसका साइज 1.44 टाइम्स मोर है, ज़्यादा है सन से, और वो स्टार की डेथ हो जाएगी तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट इवेंट बन गया वो। छोटे छोटे स्टार्स हैं, उनका कोई दिक्कत नहीं है, उनका बर्थ हो रहा है, डेथ हो रही है, कोई दिक्कत नहीं हमें। लेकिन अगर कोई स्टार जिसकी साइज जो है 1.44 the times of a sun है, तो जब वो स्टार की लाइफ खत्म हो जाएगी ना, तब वो स्टार एक्सप्लोड करेगा, और जब ये स्टार एक्सप्लोड करेगा तो इसे बोला जाता है सुपरनोवा एक्सप्लोजन। स्टार्स बने, स्टार्स की डेथ हुई, और स्टार्स की डेथ के बाद एक बड़ा स्टार था, बहुत बड़ा स्टार था, और जिसकी डेथ के बाद एक्सप्लोजन हुई, और एक्सप्लोजन को बोला गया सुपरनोवा एक्सप्लोजन। तो जब हमारी गैलेक्सीज बनी ना, जब ये गैलेक्सीज बन रही हैं, तभी इसी टाइम पीरियड में almost around 8.4 billion year ago हमें देखने को मिला सुपरनोवा एक्सप्लोजन। अब सुपरनोवा एक्सप्लोजन से होगा क्या? सुपरनोवा एक्सप्लोजन से ना एनर्जी जो है वो रिलीज होगी। हमारी गैलेक्सी चल रही थी, चल रही थी, बढ़िया चल रही है, कहीं पे दूर पे सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुआ, उसने एनर्जी रिलीज की। जब उसने एनर्जी रिलीज की ना, तो हमारी जो गैलेक्सी है मिल्की वे, इसमें जो गैसेज हैं वो गैसेज सेग्रीगेट हो गई, वो गैसेज सेग्रीगेट हो गई। यहाँ पे याद रखिएगा। अभी आपने माइंड में आएगा सर एटम्स, एटम्स कब बने, मैं एटम्स पे भी आता हूँ। तो ये एटम्स जब हमारे हाइड्रोजन जो है प्लाज्मा से गैसेस फॉर्म में आया तब एटम्स बनने शुरू हुए। अभी तक जब गैलेक्सीज में हम यहाँ पे घूम रहे हैं सुपरनोवा एक्सप्लोजन से पहले, तब तक सिर्फ हाइड्रोजन से लेकर आयरन तक के एटम्स बने थे बस। पीरियोडिक टेबल में जाओगे, मैं नहीं जा रहा अभी, केमिस्ट्री की क्लास नहीं है ये, Geography की क्लास है। पीरियोडिक टेबल में टोटल 118 आपके पास एटम्स हैं, ठीक है, तो वो नहीं जा रहे अभी हम। तो हाइड्रोजन से लेकर आयरन तक के बने। बट जब सुपरनोवा एक्सप्लोजन हुई तो उससे क्या हुआ, तो उससे हमारी गैलेक्सी में ये जो गैसेस हैं, जो गैसेस के एटम्स हैं, ये सेग्रीगेट हुए। तो इससे क्या हुआ, इससे सन की फॉर्मेशन होगी सुपरनोवा एक्सप्लोजन से। सुपरनोवा एक्सप्लोजन से प्लैनेट्स फॉर्म होंगे। कैसे फॉर्म होंगे? इस एनर्जी की वजह से फॉर्म होंगे। इस एनर्जी के पुश से जो मेजर हाइड्रोजन और हीलियम है, इससे बन जाएगा हमारा सन, और जो बाकी एलिमेंट्स हैं उनसे बनेंगे प्लैनेट्स। ठीक है, क्लियर हुआ? आज भी आप जाएंगे सन जो है उसमें मेजरली क्या मिलेगा, हाइड्रोजन और हीलियम। क्लियर? तो इस तरह से सुपरनोवा एक्सप्लोजन से हमारे पास एग्जिस्टेंस में आया हमारा प्रेजेंट सोलर सिस्टम, जिसके सेंटर में सन है और छोटे-छोटे प्लैनेट्स जो हैं वो आपको देखने को मिलेंगे बनते हुए। अब आ जाइए ज़रा पीपीटी की तरफ। बिग बैंग थ्योरी समझ आई आपको? बिग बैंग थ्योरी में हुआ क्या? बिग बैंग थ्योरी से क्या बनकर आए? बिग बैंग थ्योरी से टाइम आया, स्पेस आया, एनर्जी आई, मास आया। क्लियर? बिग बैंग थ्योरी से हमारे पास गैलेक्सीज बनती हुई देखने को मिली। बिग बैंग थ्योरी में हमारे पास हाइड्रोजन निकल के आया। बिग बैंग से पहले क्या था? सिंगुलैरिटी थी। जब बिग बैंग हो गया देन उसके बाद हमारे पास सुपरनोवा एक्सप्लोजन देखने को मिला, और उस सुपरनोवा एक्सप्लोजन के वजह से हमारे पास सोलर सिस्टम बना। वही सोलर सिस्टम जिसमें हमारे पास सन भी है सेंटर में और प्लैनेट्स भी हैं। अब जब सोलर सिस्टम बन गया, अब चलते हैं जरा आगे। अर्थ भी तो बनाना है आपने, तो अर्थ कैसे बनेगा? तो देखिए ये बन गया सन, ये रहा सन।
ये रहा सन। अब सन के साथ प्लैनेट्स बन गए। हमारे पास सोलर सिस्टम में आठ प्लैनेट्स हैं, किसी और में ज़्यादा भी होंगे कम भी होंगे। अब क्योंकि सन जो है इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो हम क्या कर सकते हैं, सन के बिल्कुल पास में भी लाइफ एग्जिस्ट नहीं कर सकती, सन से बिल्कुल दूर भी लाइफ एग्जिस्ट नहीं कर सकती। तो एक आप कह सकते हैं ऐसा एक एरिया होगा जहाँ पर ना ही ज़्यादा हॉट क्लाइमेट है और ना ही ज़्यादा कोल्ड है कंडीशंस। उस रीजन को क्या बोला जाएगा? उस रीजन को बोला जाएगा गोल्डीलॉक जोन। गोल्डीलॉक जोन क्या होंगे? गोल्डीलॉक जोन होंगे वो रीजन जहां पर लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है, दैट्स इट। और कोइंसिडेंस देखिए, गोल्डीलॉक जोन में कौन सा प्लेनेट है जिस पर हम रहते हैं, और वो है अर्थ। गोल्डीलॉक जोन में अर्थ है। अर्थ इंपॉर्टेंट क्यों है? अर्थ इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि अर्थ में आपको मिलेगा लिक्विड फॉर्म में hydrogen H two O, that is water. Liquid form में वाटर मिला ना, बिल्कुल पास चले जाते इवेपोरेट, बिल्कुल दूर चले जाते तो फ्रीज हो जाता। तो हम उस रीजन में रह गए जहाँ पे हमारे पास लिक्विड फॉर्म में वाटर मिलेगा। अब नेक्स्ट क्लास में आपसे मैं पढ़ाऊंगा कैसे इस लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर की वजह से इंडिया में, सॉरी वर्ल्ड में लाइफ केम इनटू एग्जिस्टेंस। ये जो पानी है, लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर है, इसी की वजह से लाइफ आएगी, इसी में ही सेल डेवलप होंगे। और इनिशियल जितने भी स्पीशीज़ हैं वो कहाँ पर मिलेंगे आपको? वो सरफेस पे नहीं आएंगे, हवा में नहीं आएंगे, लैंड पे नहीं बनेगा। सब कुछ जो होगा, लाइफ जो एग्जिस्ट करेगी ना स्टार्टिंग में, पानी में करेगी। क्यों? क्योंकि हम किस में हैं? गोल्डीलॉक जोन में हैं। अब थोड़ा करंट से इसे इक्वेट करूं तो नासा के मिशन चलते रहते हैं। अब मैंने आपको बताया काफ़ी गैलेक्सीज हैं, काफ़ी गैलेक्सीज की तरह हो सकता है कि वहाँ पर भी सोलर सिस्टम बने हो सुपरनोवा एक्सप्लोजन की वजह से, वहाँ पर भी गोल्डीलॉक जोन हो सकता है उस गैलेक्सी में, और उस गोल्डीलॉक जोन में एक प्लेनेट हमारे जैसा भी हो सकता है जहाँ पे लाइफ एग्जिस्ट करती हो। तो मतलब हमारे जैसे और भी अर्थ हो सकते हैं जिन्हें हम क्या बोलते हैं, जिन्हें हम जनरली बोलते हैं एक्सोप्लैनेट्स, जहाँ पर लाइफ जो है वो एग्जिस्ट कर सकती है। तो फाइंड आउट करने के हमने गोल्डीलॉक जोन्स फाइंड आउट करने हैं अलग अलग गैलेक्सीज में। तो इसके लिए नासा के अलग अलग मिशन हैं, लाइक केपलर मिशन, ठीक है। तो ये मैंने करंट के साथ जो है आपको इक्वेट कर दिया। केपलर मिशन, केपलर मिशन में हम गोल्डीलॉक जोन्स फाइंड कर रहे हैं। बस ये देख रहे हैं कि हमारे जैसे कुछ मिल जाए, उनसे बातें बूतें कर लें, हाँ भाई तुम बताओ तुम्हारा ओरिजिन कैसे हुआ, नहीं पता तो हम बता देते हैं। क्लियर हुआ जी? तो अभी इतना रखेंगे आज की क्लास में, इंट्रोडक्शन क्लास थी, ज़्यादा हैवी नहीं करूँगा मैं। तो अभी आपने करना क्या है, क्योंकि मेरा जनरल ट्रेंड यही रहेगा, कुछ तो मैं क्लास में आपको डिक्टेट करूँगा, ठीक है। देन उसके अलावा Plus one class fundamental of physical geography book है हमारे पास, इसमें चैप्टर नंबर जो है वो सेकंड है। चैप्टर नंबर सेकंड में ओरिजिन ऑफ अर्थ से पहले पहले तक का जितना भी टॉपिक है वो सब पढ़ लीजिए आप। जो मैंने क्लास में करवाया सेम आ जाएगा, आपको समझ आ जाएगा, सोर्स की दिक्कत नहीं होगी कि सर कहाँ से पढ़ें। मैं बता रहा हूँ ये चैप्टर इस बुक से पढ़ना है, इससे बाहर नहीं पढ़ना, कहीं और से नहीं पढ़ना, दैट्स इट। नेक्स्ट क्लास में मैं इसी चैप्टर से जो मैंने आज करवाया इसी से रिलेटेड एमसीक्यूज पूछूंगा और मैं ये चीज़ लेकर चलूंगा कि आपने ये बुक पढ़ी होगी, ये टॉपिक इतना किया होगा, बहुत ज़्यादा नहीं है, तीन पेजेस हैं, सिर्फ वो आपसे पढ़ के आइए, मैं आपको बताऊंगा वहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेंगे। क्लियर? डिस्कस करेंगे क्लास में और फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। अर्थ जो आज हमें देखने को मिलता है ये कैसे आया एग्जिस्टेंस में, अर्थ जो है वो कैसे इवॉल्व किया है, एवोल्यूशन ऑफ अर्थ पढ़ेंगे, ओशियंस कैसे बने, कॉन्टिनेंट्स कैसे बने, फिर स्लोली स्लोली आगे चलेंगे जियोमॉर्फोलॉजी में, पहाड़ पहाड़ भी बनाएंगे, कॉन्टिनेंट्स भी बनाएंगे, सब करेंगे, बट अभी इतना रखेंगे। क्लियर? जैसे जैसे क्लास में करते जाएंगे उसी से रिलेटेड टॉपिक्स के क्वेश्चंस भी करते जाएंगे, जिससे आपको कॉन्फिडेंस बिल्ड हो, because you are the super computers. देख लो कितना इंपॉर्टेंट है, बिग बैंग के बाद क्या क्या चीज़ें हुई तो जाके आप जो है एग्जिस्टेंस में आ रहे हैं। तो बहुत लकी हैं, सुपर कंप्यूटर हैं आप, सब कर सकते हैं, टेंशन मत लीजिए। हमने ये फाइंड आउट कर लिया कि ये सब कुछ हुआ था। तो ये रहेगा आज तक का हमारा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.